क्षेत्र अंतर्गत कोरई ग्राम में बीमा और फिक्स डिपॉजिट के नाम पर पैसा जमा कराने वाली कंपनी ग्रामीणों का करोड़ों रुपए लेकर फरार हो गई है। कोई बेटी की शादी तो कोई बच्चे की पढ़ाई के लिए गहना बेचकर पैसा जमा किया गया था, लेकिन अब सब की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। पैसा मांगने पर कंपनी का एजेंट ग्रामीणों को पुलिस द्वारा जेल भिजवाने की धमकी देता है। निराश ग्रामीणों ने जिला पंचायत अध्यक्ष से मिलकर मदद की फरियाद की है।
लोग इकट्ठा हुए थे और लोगों की शिकायत है कि गांव के ही किसी एक व्यक्ति हैं जो सुरेंद्र पाल के नाम से हैं, उन्होंने इन लोगों से काफ़ी दिनों से पैसा जो है लेते रहे हैं और बजाज अलियांस के नाम से लेते रहे हैं, इन लोगों का कहना है। और कहाँ जमा कर दिए कि कल कल्पतरु नाम से कोई लिमिटेड है, उसी में जमा किया। उन लोग बता, कहना है कि हमारा लगभग इस गांव से लगभग दो करोड़ रुपया ले जाकर उन्होंने जमा कराया है, लेकिन जब मांगने जाते हैं तो ये लोग कहना है कि हमको देने से इनकार कर रहे हैं।
सुरेंद्र पाल लई गए भैया पैसा हम कहे ना जमा करब कंपनी भाग जाई, हम कहाँ से अपन लड़का जी आई, हम मजदूरी करत हई, हम भैया ना दे पाए, कहाँ कंपनी भाग जाई तो हम अपने घर से देब। हम बच्चे तो आज छोट छोट होन, सियान हो जाइए, पढ़ाओ लिखाए हो जाए, केहू के लगे मांगे ना पड़ी। हमरे जबरदस्ती हमरे घरे आया लई जात रहन, हमार परिवार ना जानत तो हम कहे भाई जब इतना के बाद घर से देबत हम दे देत हई, हम इन्हें करे घर से हम निकारे नौबत की है, कह नहीं हम घर से देब। और सुरेंद्र पाल हमसे ल-, कह के लई गए हैं बजाज कंपनी, अब कहाँ जमा कई के लायक रसीद हम then, हम पढ़े ना रहे, हम पढ़े ना पाए, नहीं तो हम और का करें, ये हम थोड़े थोड़ थोड़े थोड़े हम मजदूरी कई के जमा किए इकट्ठे हमारा लाखन रुपया हो गया, हम मत इतना है।
कासगंज।